नेपाल की राजधानी khatmandu में त्रिभुवन इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर बुधवार की सुबह एक बड़ा हादसा हो गया, जहां 19 लोगों को ले जा रहा एक प्राइवेट विमान उड़ान भरने के दौरान क्रैश हो गया। पोखरा जाने वाले Saurya Airlines के इस विमान में चालक दल के सदस्य समेत कम से कम 19 लोग सवार थे, जिसमें अब तक 18 लोगों की मौत की पुष्टि हो चुकी है। बताया जा रहा है कि टेक ऑफ के 1 मिनट के अंदर ही विमान क्रैश हो गया। हादसा इतना भयावह था कि किसी के बचने की उम्मीद नहीं लगाई जा सकती, लेकिन कहते हैं ना कि जाको राखे साइयां मार सके ना कोई। इस हादसे को लेकर के भी कुछ ऐसा ही हुआ। दरअसल इस हादसे के बाद विमान के पायलट को बचा लिया गया। इकलौते सर्वाइवर पायलट की रेस्क्यू की एक तस्वीर भी सामने आई है, जिसमें रेस्क्यू टीम उन्हें क्रैश स्पॉट से निकाल करके ले जाती दिख रही है। 37 साल के पायलट कैप्टन मनीष रत्न शाक्य खून से लथपथ दिखाई दे रहे हैं। तस्वीर में दिख रहा है कि रेस्क्यू टीम उन्हें खाई से ऊंचाई की तरफ निकाल करके ले जा रही है। पायलट का चेहरा खून से सना है और उनकी यूनिफॉर्म भी खून से लथपथ है। हादसे में पायलट शाक्य की जान तो बच गई, लेकिन उनके को पायलट सुशांत कटुवाल और बाकी लोगों को नहीं बचाया जा सका। पायलट शाक्य को विमान के मलबे से निकाल करके इलाज के लिए अस्पताल ले जाया गया। अस्पताल के डॉक्टर ने बताया कि पायलट की आंख जख्मी हुई है, लेकिन वो अभी खतरे से बाहर हैं। बता दें कि Saurya Airlines के विमान बॉम्बार्डियर CRJ-200ER ने 11:11 पर रनवे 2 से टेक ऑफ किया था। उड़ान भरने के 1 मिनट के अंदर ही विमान रनवे 20 की पूर्व दिशा में एक खाई में जा गिरा। प्रत्यक्षदर्शियों ने स्थानीय मीडिया से बताया कि प्लेन रनवे के दक्षिणी छोर से टेक ऑफ कर रहा था। टेक ऑफ के तुरंत बाद ही जहाज पलटा और झटके खाने के बाद जमीन से टकरा गया। पलक झपकने से भी कम समय में विमान में आग लग गई और वो खाई में जा गिरा। हादसे के बाद Tribhuvan Airport पर काले धुएं का गुबार उठ गया। आपको बता दें कि विमान में सवार सभी 19 लोग Saurya Airlines के स्टाफ थे, जो विमान को मरम्मत के लिए ले जा रहे थे। नेपाल के नागरिक उड्डयन प्राधिकरण ने एक प्रेस विज्ञप्ति में बताया कि विमान को वार्षिक मेंटेनेंस प्रोग्राम के तहत उड़ाकर चेक किया जा रहा था। प्राधिकरण के मुताबिक विमान गलत दिशा में मुड़ गया और क्रैश हो गया। विमान को टेक ऑफ के तुरंत बाद बाईं ओर मुड़ना था, लेकिन वो दाईं तरफ मुड़ गया और क्रैश के बाद खाई में जा गिरा। Saurya Airlines की आधिकारिक वेबसाइट के मुताबिक विमान के कैप्टन मनीष रत्न शाक्य विमान का पायलट होने के साथ साथ एयरलाइंस में ऑपरेशंस के चीफ भी थे। Saurya Airlines की आधिकारिक वेबसाइट के मुताबिक विमान के कैप्टन मनीष रत्न शाक्य विमान का पायलट होने के साथ साथ एयरलाइंस में ऑपरेशंस के चीफ भी हैं। वो पिछले 9 सालों से भी ज़्यादा समय से एयरलाइंस के साथ काम कर रहे हैं।